साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले रीट इंग्लिश के जितने भी कैंडिडेट्स हैं उन सब के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। वो महत्वपूर्ण सूचना सुने, उसके बाद class 11th इतिहास के जो स्टूडेंट्स हैं वो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले रीट इंग्लिश के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए महत्वपूर्ण सूचना ये है कि साथियों गूगल फॉर्म भरवाए जा रहे हैं और लगभग 1035 कैंडिडेट्स ने अब तक गूगल फॉर्म है वो भर दिए हैं। आप भी गूगल फॉर्म को भरिए, अपनी रैंक जानिए और ये भी जानिए कि 1035 जो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने गूगल फॉर्म भरा है उनके कितने नंबर आ रहे हैं। तो उस सब की जानकारी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल जिसका नाम है Sajid Sir Badet, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक दिया जा रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के जो टॉपर स्टूडेंट्स की जो पीडीएफ है उसको ओपन कीजिए। और अगर अभी तक आपने उस गूगल फॉर्म को नहीं भरा है तो उस गूगल फॉर्म को भरिए। जैसे ही 1100 कैंडिडेट्स इस गूगल फॉर्म को यानी कि भर देंगे, उसके बाद पूरी यानी कि जो पीडीएफ है वो आपके सामने पेश कर दी जाएगी। तो उम्मीद है आप टेलीग्राम चैनल का लिंक ओपन करोगे और जो टॉपर लिस्ट है उसको ओपन करके गूगल फॉर्म भरोगे। और अब तक आठ सौ अट्ठावन स्टूडेंट्स के ही नंबर मैंने यहाँ पे बताए हैं पीडीएफ में, लेकिन जैसे ही 1100 हो जाएंगे, 1035 के यानी कि ऑलरेडी हो चुके हैं, 1100 होते ही पूरे यानी कि स्टूडेंट्स की जो पीडीएफ है वो आपके सामने दे दी जाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब देखिए कक्षा 11 इतिहास के स्टूडेंट्स, class 11th history के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए महत्वपूर्ण वीडियो है। इस समय Rajasthan में वार्षिक परीक्षा चल रही है और उसी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए आज मैं class 11 history का महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र आपके सामने लेकर के आया हूं। उम्मीद है ये महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र आपकी वार्षिक परीक्षा में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इस पेपर को अपन सॉल्व करते हैं। तो देखिए पेपर है वो 100 नंबर का है, तो टाइम जो मिलेगा वो आपको 3 घंटे 15 मिनट मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है, इनको अपन एक एक को सॉल्व करते हैं। तो देखिए लार्ड लॉर्ड का घर कहलाता था, लॉर्ड का घर क्या कहलाता था? मैनर कहलाता था। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
अगला देखिए, आगस्टस कौन था? आगस्टक स्टूडेंट्स रोम का सम्राट था, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए, मेसोपोटामिया वर्तमान में किस देश का भाग है? तो इसका आप बताइए, इराक होगा या ईरान? कमेंट बॉक्स के अंदर आप ज़रूर बताइएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में बताइए और इसका उत्तर भी कमेंट बॉक्स के अंदर पिन कर दिया जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला देखिए, आधुनिक मानव की उत्पत्ति किस महाद्वीप पर हुई? तो अफ्रीका महाद्वीप पर हुई। अगला, कुरान शरीफ कितने अध्याय में विभाजित है? एक सौ चौदह। अगला देखिए, जर्मनी में प्रोटेस्टेंट सुधार आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? मार्टिन लूथर ने किया, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखिए, सातवां प्रश्न, दी पाइटा नामक प्रतिमा का निर्माण किसने किया? दी पाइटा नामक जो प्रतिमा थी उसका निर्माण किसने किया? माइकल एंजिलो ने, ऑप्शन the सही हो जाएगा। अगला देखिए, चंगेज खान की मृत्यु कब हुई थी? 1227 ईस्वी में। अगला है, मंगोल यायावर कहाँ के थे? मंगोल यायावर स्टूडेंट्स मध्य एशिया के थे। अगला प्रश्न है, निम्न में से प्रथम खलीफा कौन थे? प्रथम खलीफा जो थे वो थे अबू बकर। तो ये 10 प्रश्न है, एक प्रश्न मैंने आपके लिए छोड़ा है और इसका उत्तर आप क्या बताते हो मैं जानना चाहूँगा, और इसका जो राइट आंसर होगा वो थोड़ी देर बाद में कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा। अब आगे के प्रश्नों का उत्तर जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और क्लास 11 के और क्वेश्चन पेपर अगर आपको यानी कि चाहिए सोल्व किए हुए तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन सा पेपर मेरे को पहले सोल्व करवाना होगा। तो देखिए अगला, रोमन साम्राज्य में स्त्रियों की स्थिति काफ़ी सुदृढ़ थी। कौन सी स्थिति थी? राजनैतिक स्थिति। तो क्या आ जाएगा इसमें? राजनैतिक, आप नोट कर लेना। अगला देखिए, फ्रांस के शासकों का लोगों से जुड़ाव किस प्रथा के कारण था? उस प्रथा का नाम था साथियों वेसलेज। क्या नाम था? वे सेलेज, वेसलेज प्रथा के कारण जुड़ाव था। अगला देखिए, शहरी जीवन की शुरुआत कहाँ हुई साथियों? ऊपर नाम आया है, शहरी जीवन की शुरुआत मेसोपोटामिया में हुई, जो कि इराक की राजधानी है मेसोपोटामिया। जो ऊपर प्रश्न भी पूछा मैंने, उत्तर भी बता दिया। अगला देखिए, मानव विकास किस रूप में हुआ? तो मानव विकास साथियों कर्मिक रूप में हुआ। किस रूप में हुआ मानव विकास? कर्मिक रूप में। अगला देखिए, पंद्रहवा जो है इसमें क्या आएगा? इसका देखिए आगे अपन पढ़ते हैं पंद्रहवा कि रिक्स्तान 661 में अपने आप को अगला खलीफा घोषित कर उम्मत सैयद की उम्मेद वंश की स्थापना किसने की? उम्मेद वंश की स्थापना स्टूडेंट्स जिन्होंने की उसका नाम था मुआविया। क्या नाम था? मुआविया। मुआविया ने उम्मेद वंश की स्थापना की। अगला देखिए, फरात और दजला नदियों के बीच स्थित मेसोपोटामिया प्रदेश आजकल कौन से गणराज्य का हिस्सा है? इराक। देखिए मेसोपोटामिया से संबंधित तीन प्रश्न आ गए, इसका क्या हो जाएगा? इराक। अगला, इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन? हजरत मोहम्मद साहब। हजरत मोहम्मद साहब इस्लाम धर्म के संस्थापक है, हजरत मोहम्मद साहब। ठीक है साथियों, हजरत मोहम्मद साहब। अगला लॉर्ड नाइट, अगला प्रश्न देखिए आपके सामने है, लॉर्ड द्वारा नाइट को दिया गया भूमि का भाग क्या कहलाता था साथियों? तो लॉर्ड द्वारा यानी कि दिया गया भूमि का जो भाग था वो फीफ कहलाता था। क्या कहलाता था? फीफ। लॉर्ड द्वारा नाइट को दिया गया भूमि का भाग फीफ कहलाता था। अगला देखिए, कुछ मंगोल शिकारी संग्राहक थे और कुछ मंगोल क्या थे? पशुपालक थे। कुछ क्या थे? मंगोल जो थे वो क्या थे? पशुपालक थे। अगला देखिए, कुरान शरीफ कौन सी भाषा में लिखी हुई है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, अरबी भाषा के अंदर। कुरान शरीफ कौन सी भाषा में लिखी हुई है? अरबी भाषा में। तो साथियों ये छोटे प्रश्न थे। देखिए 10 से 15 शब्द वाले प्रश्न जो है वो आप देख सकते हो, एक एक लाइन में आपको उत्तर देना है, 30 तक प्रश्न है। अगर इस पेपर की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे पीडीएफ डाल दी जाएगी, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और टेलीग्राम को ज्वाइन करना ना भूलें। अब देखिए खंड ब 20 से 30 शब्द वाले प्रश्न आपके सामने है और उसके बाद 40 से 50 वर्ड्स वाले शब्द आपके शब्द वाले प्रश्न, और खंड स में देखिए 100 शब्दों में आपको उत्तर देना होगा। आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा प्रश्न, एक बड़ा पेपर। तो खंड द जो लोग जो कि लास्ट जो प्रश्न है और इसमें विश्व के मानचित्र को आपको दर्शाना है इन शब्दों को। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप रीट के कैंडिडेट्स हो तो आप टेलीग्राम चैनल पर जा कर के गूगल फॉर्म को ज़रूर भरिएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।